नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे चैनल पर दोस्तों आज हम इस सेशन में आपको बताने वाले हैं कि कोई भी फोटो जैसे कि आप फोटो कभी कवार कैप्चर करते हैं तो ऐसे दिन में आप फोटो कैप्चर कर रहे हैं तो उस समय पर क्या होता है कई बार हम अपनी लाइटिंग की सेटिंग जो है सही तरीके से नहीं कर पाते हैं जल्दी जल्दी में और फोटो में लाइटनेस ज्यादा सकता है ब्राइटनेस या कॉंट्रास्ट आपके फोटो में ज्यादा हो जाते हैं तो उस टाइन पे आपका फोटो जो है ज़्यादा सार पे ना जाता है उस पर light ज्यादा हो जाती है ठीक है तो ऐसे फोटो से हमको clarity कैसे लेना है या दोस्तों चूंकि हमने photo capture तो किया है ना और हमारा photo जो है capture भी हो गया और हम जल्दी जल्दी में उस time पे हम अपने photo को नहीं देख पाए कि वास्ता में हमारा photo कैसा capture हुआ है ठीक है तो अब हमें क्या करना होता है उस time पे जब हमें photo उसका output चाहिए होता है उस time पे हम देखते हैं तो photo हमारा ज्यादा light है photo पर प्रकास ज्यादा है ज्यादा whiteness दिख रहा है अब हमें उस photo को actual color mode पे लाना है और थोड़ा सा उस पे darkness लाना है तो उस तो इस कैसे होगा photo में जो over light आ गया है उसे हम कैसे हटा है इस बारे में हम इस वीडियो पर चर्चा करने वाले हैं आपसे बहुत मजाने वाला है दोस्तों पूरा आगे अंतर तक देखें वीडियो without escape के तो सबसे पहले आप एक काम करिए अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें और बिल आइक़ॉन अबस से प्रेज करें ताकि हमारे जो नए नए वीडियो आ रहे हैं वो आप तक पहुछ सकें तो चलिए दोस्तों हम देखते हैं सबसे पहले उसके लिए हम क्या करते हैं फोटो में से ओभर लाइट को उटाने के लिए अपन सबसे पहले तो फोटो साप ओपन कर लेते हैं जैसा कि मैंने अभी ओपन कर लिया है अपना फोटो साप और हम अपना डॉप फोटो साप ओपन करने के बाद अब उस photo को अपने Photoshop पर लाते हैं जिससे में से हमें over light को हटाना है जिया दोस्तों तो जैसे एन example में ये photo ले रखा हूँ आप इसमें देख पा रहे हैं कि देखिए over light यानि कि इस photo में जो है lightness थोड़ी से ज़्यादा समझ में आ रही है अब हमें इस photo की lightness को कन करना है तो कैसे करेंगे आप देख लीजिए इसके लिए हम क्या करते हैं सबसे पहले तो हमें levels को लेना है levels के लिए आप image में जाकर के adjustment और ये देखिए control प्लस L से levels ले सकते हैं इसको आप आटो भी कर सकते हैं देख पा रहे हैं आप तो उसमें से कुछ परिवर्तन हो रहा है और या कि फिर आटो नहीं भी करना है तो उसके लिए मैं आपको बता देखिए और दूसरा है अपने को कर्व की सेटिंग करने कर्व से ले लेते हैं कर्व कहां से लेंगे दोस्तो उसके लिए आप यहीं इमग्स नहीं में जाके अड्じश्टमेंट सब मीनु में आप देखिए कर्वस से कर्वश में से चैनल में लिख़ हुआ है Sultan प्रोग करना कर्वा हूं लेंगे ठीक है तो आप upside इसको अगर drag and drop करेंगे upside push करेंगे तो दोस्तों आप देखेंगे कि lightness बढ़ेगी अगर अगर downside करेंगे तो lightness minus होगी आप देख पा रहे हैं यह देखिए मैं करके दिखाए दे रहा हूँ यह अपन ऊपर side करते हैं इसकी lightness और बढ़ती जा रही है देख पा रहे हैं आप यह ज़्यादा सफेद हो रहा है और अप इसी को अब हम नीचे कर रहे हैं तो आप देखिए इसकी lightness जो है कम होती जा रही है यह दोस्तों इस पे जो light था वो कम हो रहा है आप देख पा रहे हैं तो आप बहुत अच्छे समझ पा रहे होंगे कि हमें lightness कैसे कम करना है इलकुल तो चाहिए है उतना हम अपना curves की setting कर लेंगे कितना उपर नीचे हमें चाहिए यहां से आप देख पा रहे हैं कि हम इसको जैसे ही उपर नीचे कर रहे हैं तो changing हो रही है तो इसके बाद हम अपने इच्छनुसार जितनी lighting चाहिए उतना curves की setting करने के बाद ok बटन पर click कर देते हैं और जैसे ही ok करेंगे तो आप देख पा रहे हैं मित्रो यह हमारा adjust हो गया color sorry lightness और इसके बाद हमें levels ले लेना है control plus sl से इसके बाद हमें यहां से देखिए आप आटो भी कर सकते हैं आप और आटो नहीं करना है तो पुना एक बाद लेकर के आप और इन points के माध्यम से आप अपने इस brightness को या contrast को आगे पीछे कर पाएंगे आप देख पा रहे हैं हमें कितना lighting चाहिए कितना brightness कर सकते हैं और इसके बाद आप ok कर देंगे तो आपका कितना आप उली का लिख पाएंगे तो आप पाएंगे दो आपका उली कर देख पाएंगे चाहिए